अकलमंद के कान बड़े और जुबान छोटी, ऐसा ही कुछ हुआ है। शुरुआती दौर में Nepal में पूरा खेल कर गया था चीन और बेहद खुश हो गया था कि इसने तो बाजी पलट दी और इसका असर भी देखने को मिलने लगा कि Nepal ने सीआईए चीफ के जहाज को रोक दिया, उसके विमान को उतरने नहीं दिया और सारे फैसले होने लगे चीन के तरफ। फिर क्या हुआ? क्या अमेरिका भारत ने Nepal के अंदर खेल कर दिया, एकदम से बाजी को पलट दिया? जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने आखिर रास्ते से हटा दिया पाकिस्तान को। सात मार्च को लिया ऐसा फैसला जिसे कभी नहीं भूलेगा पाकिस्तान। जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये जो देख रहे हैं ना, भारत के पड़ोसी, जिसमें पाकिस्तान को तो कब्जे में China ले ही चुका है, बांग्लादेश को लेने के चक्कर में है और Nepal के अंदर भी अपने पैर पसार चुका है। Nepal में हालांकि चीन की जड़ें कुछ मजबूत जरूर हुई है, Nepal की हरकतों से ये पता चलता है। पिछली बार जब चुनाव हुआ तो सब कुछ सही चल रहा था, ऐसा लग रहा था कि बनेंगे देउबा फिर से प्रधानमंत्री और भारत के साथ रिश्ते होंगे मजबूत। लेकिन जब चुनाव का रिजल्ट आया तब पता चला कि प्रचंड बनना चाहते हैं प्रधानमंत्री, इसलिए ये गठबंधन नहीं चलेगी। प्रचंड को समर्थन दे दिया Oli ने। यहाँ Oli और प्रचंड ने मिली भगत कर ली और कहा कि आधी रोटी हम खाएंगे, आधी रोटी तुम खाना, ढाई साल मैं बनूंगा प्रधानमंत्री, ढाई साल तुम बनना। अब यहाँ तक सब कुछ ठीक चला, लगा कि China जीत गया। मेन खेल हो गया जब विश्वास मत की बात आई कि चलो विश्वास मत दो, यहाँ संसद में साबित करो कि तुम्हारे पास मत है। और यहाँ पर क्या खेल होता है, प्रचंड खड़े होते हैं ये साबित करने के लिए कि उनके पास बहुमत है और उन्हें समर्थन मिल जाता है अपने विरोधी का भी, यानी देउबा का भी। देउबा ने भी समर्थन कर दिया, Oli ने भी समर्थन कर दिया, एकदम से प्रचंड जीत हासिल कर ली प्रचंड ने। संसद में ऐसा इतिहास में कभी नहीं हुआ था जब विपक्ष ने भी समर्थन कर दिया, पक्ष ने भी समर्थन कर दिया। लेकिन जब इतिहास में कुछ चीजें अनोखी होती है ना, तो उसके पीछे अनोखी रणनीति भी होती है। अब यहाँ पर प्रचंड ने सरकार बना ली। सरकार बनाने के बाद प्रचंड ने ऐसे फैसले लेने शुरू कर दिए जो साफ-साफ दिख रहा था ये तो चीन के समर्थन में है। तुरंत उस एयरपोर्ट को उद्घाटन कर दिया अगले ही दिन, जो एयरपोर्ट जहां मक्खियां भिनभिना रही थी, कोई जा नहीं रहा था। उल्टा ये एयरपोर्ट जो China ने Nepal में बनाए हैं, ये कर्जे का घर है, क्योंकि यहाँ से कोई आवागमन नहीं है, आमदनी के स्रोत नहीं है। फिर भी एयरपोर्ट का उद्घाटन किया गया। फिर अगली खबर आती है, China के साथ व्यापारिक मार्ग खोल दिए गए। एकदम से China में होने लगा Nepal. लेकिन अभी असली वाला बवंडर बाकी था, और वो बवंडर क्या था अमेरिका की खुफिया एजेंसी है सीआईए और सीआईए के चीफ कितनी बड़ी चीज है ये समझ सकते हैं आप। सीआईए के चीफ का दौरा था कि हम Nepal आने वाले हैं और अपने एक टीम के साथ आने वाले हैं। अब खुफिया एजेंसी के चीफ तो यूं ही नहीं जाते हैं, मामला कुछ तो होगा जरूर। अब यहाँ पर Nepal की सरकार ने, प्रचंड सरकार ने ठीक एक दिन पहले कह दिया, भैया प्लेन लेके ना आना, यहाँ आने की जरूरत ना है, अभी रहो, हम बहुत बिजी हैं। सीआईए के चीफ के तय कार्यक्रम को रद्द करना पड़ा। तब से ही लगा कि अब तो असली वाला खेल यहाँ पर शुरू होगा और वो होना शुरू हो गया। अब देखने को मिला पिछले 24 घंटे में तो एकदम से बाजी ही पलट गई है। एक तो Oli और कई छोटी मोटी पार्टियां जो जुड़कर बनी हुई थी प्रचंड से, उन्होंने एक एक करके समर्थन वापस ले लिया। गृह मंत्री वाली पार्टी सबसे पहले भागी। अब Oli और प्रचंड के बीच लड़ाई इस बात को लेकर होने लगी कि मेरा राष्ट्रपति की तेरा राष्ट्रपति, कुर्सी पर मेरा राष्ट्रपति बैठेगा, Oli ये चाह रहे थे और प्रचंड चाह रहे थे नहीं मेरा वाला राष्ट्रपति बैठे, क्योंकि विद्या देवी भंडारी China की समर्थक मानी जाती है और China के समर्थन में उन्होंने कई ऐसे फैसले लटकाए जिसे देखकर साफ-साफ लगा कि अपने ही अगर राष्ट्रपति की कुर्सी में बैठेंगे तो अच्छा होगा। और नेपाली कांग्रेस प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल, इन्होंने मिलकर तय किया कि हम रामचंद्र पौडेल को बनाएंगे और केपी शर्मा Oli ने कहा कि हम सुभाष चंद्र नेमबांग को बनाएंगे। लेकिन यहाँ पर जब चुनाव हुआ तो वोट पड़े रामचंद्र पौडेल को तैंतीस हजार और सुभाष चंद्र नेमबांग को मात्र पंद्रह हजार। मतलब रामचंद्र पौडेल देश के तीसरे राष्ट्रपति बने हैं और ये सबसे बड़ा झटका है China के लिए। राष्ट्रपति भी गया और अब प्रधानमंत्री भी गया। यहाँ पर वापस से ऐसी सरकार आ रही है जो सरकार ही दिशा में काम कर सके। वैसे राष्ट्रपति का पद जिस तरीके से भारत में है ना, वैसे ही Nepal में है, लेकिन आजकल ये पद बेहद खास बन गया था विद्या देवी भंडारी के कारण। खैर, जहाँ एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है ना, वहीं दूसरी तरफ होली में जहां हमारे देश में विदेशी भी आकर होली के रंग में रंग गए और देखने को मिला कि किस तरीके से भारतीय कल्चर, भारतीय संस्कृति दुनिया को आकर्षित कर रही है। विदेशों में भी होली को बहुत अच्छे से मनाया गया, पर पास में पड़ोस पाकिस्तान जो बार-बार कश्मीर और मानवाधिकार की बात करता है यूएन में, वहां देखने को मिला कि हिंदू छात्रों के साथ, हिंदू लोगों के साथ जो मनाना चाह रहे थे होली, बहुत ही बुरा बर्ताव किया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी से लेकर कई यूनिवर्सिटी में मारा पीटा गया, हिंदुओं को होली मनाने से रोका गया। लोगों ने यहाँ तक सवाल किया कि अगर ईद मन सकती है तो हिंदू पर्व होली क्यों नहीं मनाया जा सकता है। पाकिस्तान की खबरें सोशल मीडिया से लेकर अंतर्राष्ट्रीय मीडिया तक में आई कि देखो पाकिस्तान दूसरे के ऊपर आरोप लगाता है, लेकिन अपने देश में क्या हाल करके रखा हुआ है। हिंदुओं के लिए बहुत बड़ी सजा है पाकिस्तान में रहना। होली के दिन किए गए बर्ताव से, पाकिस्तानियों के बर्ताव से ये चीजें साफ दिखी कि सच्चाई छिपती नहीं है, तुम कितने क्रूर हो ये चीज दिख रही है। भारत में इतने अल्पसंख्यक रहते हैं, अलग-अलग समुदाय के लोग रहते हैं और अपने-अपने धर्म को मानते हैं, मनाते हैं। ईद मनाने की छूट है तो होली मनाने की भी छूट है और क्रिसमस मनाने की भी छूट है। आपको बता दें पाकिस्तान में जो ये घटना हुई है ना, इसके भारत में जो कुछ लिबरांडू हैं, कट्टरपंथी हैं, इनको छोड़ दीजिए तो आलोचना हुई, देश भर में आलोचना हुई कि पाकिस्तान में जो ये हो रहा है गलत हो रहा है। पर भारत ने इसका ना बहुत अच्छा कसर निकाला और ये मीटिंग भारत ने 7 मार्च को की। 7 मार्च में जो फैसला लिया गया, इस फैसले ने ना पाकिस्तान को रास्ते से हटाने का काम किया। दरअसल अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के साथ हमारे रिश्ते बहुत अच्छे हो रहे हैं और अच्छे होने के साथ-साथ हम अफगानिस्तान को बहुत सारी मानवीय सहायता भेजते हैं, तालिबान के लिए नहीं भेजते हैं। ये हमारा कोई औपचारिक रिश्ता तालिबान के साथ नहीं बना है, लेकिन ये बहुत बड़ी सच्चाई है। अफगानिस्तान की आम जनता भारतीयों को पसंद करती है। आपको बता दें भारत अब तक जो वो गेहूं भेजता था ट्रेड गेट के जरिए, यानी भारत का गेहूं पहुंचता था पाकिस्तान, पाकिस्तान से फिर ट्रक में ले जाया जाता था इसे अफगानिस्तान। यहाँ पाकिस्तान भारत के गेहूं भी चुराता था और क्रेडिट को भी चुराता था। भारत ने इस बार फैसला लिया कि नहीं, हम पाकिस्तान के रास्ते नहीं भेजेंगे, अब पाकिस्तान नहीं बल्कि हम ईरान के रास्ते चाबहार का इस्तेमाल करेंगे और चाबहार के रास्ते जो भी मानवीय सहायता भेजनी होगी वो भेजेंगे। पाकिस्तान को गेहूं चुराने का एक मौका चला गया। भूख से पीड़ित पाकिस्तान इस वक्त गेहूं के लिए लालायित है। वैसे आपको क्या लगता है, भारत ने जो फैसला लिया वो सही लिया या नहीं लिया? comment करके अपनी राय जरूर बताएं।